नमस्कार दोस्तों, आप सभी को पता है कि एमडीयू के छात्रों को, यूनिवर्सिटी को, कॉलेज को, जहां उनका एग्ज़ाम सेंटर है वहां पर अपना डाटा देना है, चाहे वो मार्च वाला हो, अप्रैल वाला हो, कोई भी स्टूडेंट हो उसे अपना डाटा भेजना है। यह वीडियो डिस्टेंस रेगुलर सभी छात्रों के लिए है और इस वीडियो को अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो, लाइक करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो, बेशक कुछ भी ना करो लेकिन इस वीडियो को ज़रूर शेयर कर देना और आखिरी तक ज़रूर ध्यान से देखना, क्योंकि यह वीडियो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इंपॉर्टेंट है। इसकी वजह से किसी का पेपर छूटने से बच सकता है, उसका ऑनलाइन पेपर हो सकता है। तो दोस्तों, आप सभी को पता है कि कॉलेज बंद हैं फ़िलहाल। दोस्तों, आप सभी को पता है ऑनलाइन डाटा भेजने की डेट 25 अप्रैल है और जिसके बाद जैसे 25 अप्रैल तक किसी ने नहीं भेजा तो उसकी बाद में सुनवाई यूनिवर्सिटी करे ना करे आपको किसी को कुछ नहीं पता। तो दोस्तों, 25 अप्रैल तक कॉलेज बंद हैं पड़े, तो हमें क्या दो चीज़ें करनी है जिसकी वजह से हमारा अपने लेवल पर हमारा काम हो जाएगा। तो बहुत सारे रीअपियर और इम्प्रूवमेंट के बच्चे होंगे जिन्हें पता नहीं होगा कि उनकी कॉलेज की मेल क्या है। अगर आप इंटरनेट पर ढूंढ भी लेते हैं तो हो सकता है कि वो मेल पुरानी मेल हो। पुरानी मेल पर आप मेल भेजोगे तो आपको रिस्पॉन्स भी नहीं मिलेगा, जिसकी वजह से आप संदेह के घेरे में रहेंगे कि मेरी जो चीज़ है वो यूनिवर्सिटी और आपके एग्ज़ाम सेंटर तक पहुंची है या नहीं पहुंची है। तो दोस्तों, इसके लिए आपको दो चीज़ें करनी है। एक तो आपको मेल करना है, मेल के बाद दूसरी मुख्य चीज़ आती है स्पीड पोस्ट करना है दोस्तों, क्योंकि अभी फ़िलहाल हमारे पास टाइम है, आज 21 अप्रैल है, चार दिन में, दो दिन में स्पीड पोस्ट पहुंच जाती है। तो आप लोग स्पीड पोस्ट करें। कॉलेज यूनिवर्सिटी सब बंद है, लेकिन उनका पढ़ाने वाला स्टाफ, टीचर भी आ रहे हैं और साथ में जितने भी एडमिनिस्ट्रेशन का वर्क होता है सब कुछ हो रहा है, लेकिन स्टूडेंट्स को एंट्री नहीं मिल रही है, कॉलेज बंद है। लेकिन इसलिए आपको स्पीड पोस्ट करें तो बहुत बेहतर रहेगा, खासकर रीअपियर और इम्प्रूवमेंट के स्टूडेंट्स के लिए। दोस्तों, मैं आपको लेके चलूँगा कि क्या डाटा है और कैसे भेजना है, सब कुछ तीन चीज़ें हैं पड़ी, वो तीन चीज़ें आपको ऑनलाइन ऑनलाइन मेल में भी वही भेजनी है और डाटा जब आपको स्पीड पोस्ट करना है तब भी वो तीन चीज़ें भेजनी है। तो सबसे पहले तो हम भाई डाटा पे आ जाते हैं। ये देखिए भाई, जिनके मार्च में पेपर छूटे थे उनके लिए भी ये चीज़ है पड़ी और उन वो भी डाटा भेजना चाहें, अगर उनके डिपार्टमेंट वाले मांगते हैं तो भेजें, लेकिन मेरा कहना है कि आप लोग ज़रूर भेज दें, यूनिवर्सिटी कोई कमी आपकी ना निकाल पाए। तो दोस्तों, रोल नंबर भेजना है, नेम ऑफ एग्जामिनेशन ये कैसे भेजना है वो भी मैं आप लोगों को स्क्रीनशॉट दिखाऊंगा। Name of course, subject name, question paper ID और ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर, ये सात चीज़ें भेजनी है। इनके साथ में आपको अपना ऑफलाइन एग्ज़ाम के एडमिट कार्ड की कॉपी अटैच करनी है और साथ में एक छोटी सी एप्लीकेशन लिख देनी है कि मैंने अपनी सारी जानकारी अटैच कर दी है, साथ में ऑफलाइन का एडमिट कार्ड अटैच कर दिया है। ये सारी जानकारी आपके द्वारा मांगी गई थी और मुझे ऑनलाइन एग्ज़ाम्स की के लिए अनुमति दी जाए, ऐसा कुछ करके।
एडमिट कार्ड आप लोगों के निकल चुके होंगे। एम, एम, एडमिट कार्ड का दिखा देता हूँ मैं link, student dot M D U dot A C dot in. इसी पर आपने अपने रीअपियर इम्प्रूवमेंट के फॉर्म भी भरे थे और इसी पे नॉर्मल स्टूडेंट का एडमिट कार्ड भी आया हुआ है। आप किसी भी कैफ़े से जाकर एडमिट कार्ड निकलवा सकते हैं या अपने कॉलेज डिपार्टमेंट से भी बहुतों ने पहले ले लिया होगा, क्योंकि बीस से पेपर ही शुरू होने थे, तो इस लिंक से मिलेगा। और एमडीयू की एग्जामिनेशन सेक्शन के नीचे भी है पड़ा लिंक, वहाँ पे रीअपियर और इम्प्रूवमेंट के एडमिट कार्ड का डायरेक्ट लिंक है पड़ा, तो वहाँ से भी निकल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब मुख्य बात आती है, पहली चीज़ हो गई हमारी एडमिट कार्ड की। अब दूसरी बात आती है ऑनलाइन जो डाटा भेजना है वो। तो दोस्तों ये रहा डाटा भेजे की एक कॉपी सी दिखाता देता हूँ आपको। आपको अपना रोल नंबर लिखना है, नेम ऑफ एग्ज़ाम सेंटर, जैसे इसमें U I L M S sector चालीस गुरुग्राम है पड़ा, आपके एडमिट कार्ड पर दिया होगा। सेंटर का कोड लिख दिया, name of course M B A general C B C S आपके कोर्स का नाम, सब्जेक्ट नेम, यहाँ पर सारे सब्जेक्ट नेम लिखने हैं और क्वेश्चन पेपर आईडी लिखनी है नेक्स्ट कॉलम में, और स्टूडेंट ईमेल आईडी, इस पर आपको वो आईडी लिखनी है जिस पर आपको अपना क्वेश्चन पेपर चाहिए वो, और साथ में मोबाइल नंबर, क्योंकि डेमो होगा एक से दो दिन पहले आपके एग्ज़ाम सेंटर के द्वारा, तो आपको व्हाट्सएप ग्रुप में भी डाला जाएगा इसी नंबर वाले पे। तो ये सारा एक स्पेसिमेन बताया है। ये आप चाहें तो अपना पीडीएफ एक्सेल, एक्सेल फाइल बना सकते हैं, वर्ड फाइल बना सकते हैं, वर्ड फाइल बना सकते हैं, और नहीं तो आप इसे खुद हैंड रिटन भी लिख सकते हैं। ऐसे आप लोग हैंड रिटन बना सकते हैं एक टेबल सी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, या कंप्यूटराइज्ड हो या हैंड रिटन हो। बात ये है कि ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन उसमें हो, ताकि जो आप मेल पर भेजो या स्पीड पोस्ट के माध्यम से भेजो या जमा करा के आओ, तो वो चीज़ें उन तक पहुंच जाए क्लियर कट, चाहे वो हैंड रिटन हो या वो कंप्यूटराइज्ड हो। तो अगर आप मेल भेजते हैं तो मेल पे आपको ध्यान रखना है कि मेल का सब्जेक्ट होना चाहिए ऑनलाइन एग्ज़ाम ऐसा कुछ, ताकि वो मेल पढ़ी जाए। यूँ ना हो बिना सब्जेक्ट और थोड़ी सी बॉडी भी लिख देना कि भाई यूनिवर्सिटी ने अलो कराया ऑनलाइन एग्ज़ाम, तो उसके रिगार्डिंग ये I have attached offline admit card and my required details as per the university format. तो ये चीज़ें लिख के एडमिट कार्ड अटैच कर दो, जो मैंने आपको पहले दिखाया है एक मिनट पहले वीडियो में, वो सारी चीज़ें आपको ऐसे ही वर्ड में, पीडीएफ में या हैंड रिटन करके वो साइट लगा दो। और आप स्पीड पोस्ट भी भेज दें जितने भी मतलब रीअपियर के स्टूडेंट हैं, इम्प्रूवमेंट के स्टूडेंट हैं, क्योंकि देखो ऑनलाइन में आप लोग बहुत से स्टूडेंट को नहीं मिल रही ईमेल आईडी कॉलेज की, और हो सकता है वो ओल्ड ईमेल आईडी हो और उस पर रिस्पॉन्स ना मिले। तो जिसको रिस्पॉन्स मिल गया है वो तो बेशक ना करे, स्पीड पोस्ट कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन जिसे रिस्पॉन्स नहीं मिला है वो स्पीड पोस्ट कर दें। स्पीड पोस्ट का क्या मेन फ़र्क पड़ेगा मैं बता दूं कि कॉलेज बंद है और स्पीड पोस्ट जाएगी जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है स्पीड पोस्ट में।
और कई जगह स्टूडेंट्स की एंट्री भी हो रही है तो वो खुद जाकर भी दे सकते हैं, लेकिन जहाँ एंट्री नहीं हो रही, कई सरकारी कॉलेज हैं जो मतलब बिल्कुल अड़ियल रवैये के हैं, वो स्टूडेंट की सुनते नहीं हैं। तो स्पीड पोस्ट आपकी आराम से 24 तारीख तक पहुंच जाएगी, 25 तारीख तक पहुंच जाएगी। तो कल को मान लो दो तीन पच्चीस अप्रैल के बाद कोई दो तीन दिन बाद कोई नोटिफिकेशन अलग से आती है कि स्टूडेंट्स ने इन्फॉर्मेशन नहीं दी है, उनका ऑफलाइन एग्ज़ाम होगा उनके लिए या ऐसा कुछ, तो उस मायने में आप लोग जाकर अपनी डिमांड रख, अपना चीज़ रख सकते हैं कि हमने ऐसे स्पीड पोस्ट के माध्यम से भेजी थी और हमारी इन्फॉर्मेशन जमा है, तो आपको ऑनलाइन एग्ज़ाम ही होगा और ऑफलाइन एग्ज़ाम शायद ही हो। ऑफलाइन एग्ज़ाम लगता नहीं कि होगा, उनका एग्ज़ाम कैंसिल ना हो जाए, मतलब देने से ना रह जाए जिन्होंने ये सारी इन्फॉर्मेशन यूनिवर्सिटी को प्रोवाइड नहीं की है, क्योंकि ऑफिशियल गाइडलाइंस में लिखा गया है कि जो ये चीज़ें, ये दोनों चीज़ें प्रोवाइड नहीं कराएगा उसे एग्ज़ाम देने नहीं दिया जाएगा। तो दोस्तों इसको बहुत ही सीरियस लें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि इसमें पूरा बाकायदा स्टूडेंट की जो रिक्वायर्ड फॉर्मेट है वो बहुत ही अच्छे से बताया है और इन डिटेल बताई है सारी चीज़ें, ताकि रीअपियर इम्प्रूवमेंट या जिसका कॉलेज से टच भी नहीं है उसको आसानी से रहे। और एड्रेस आप दोस्तों पूरा प्रॉपर डाल सकते हैं, जैसे नेकीराम कॉलेज का कहें तो पंडित एनआरएस गवर्नमेंट कॉलेज, और साथ में आप लगा सकते हैं यहाँ पे पावर हाउस, पावर हाउस रोहतक, ऐसे करके। और यहाँ पर नीचे अपने आप मोबाइल नंबर भी डाल सक डालना चाहिए आपको, ताकि अगर आप क्या ना पहुँचे या कोई भी कहीं दिक्कत आए तो आपको फ़ोन आ जाए, कोई दिक्कत नहीं है। स्पीड पोस्ट पहुँच जाती है, ट्रैक करवा ट्रैक भी होती रहती है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो दोस्तों यही था इस वीडियो में। बहुत से स्टूडेंट्स के मैसेज थे कि उनको डाटा पता नहीं क्या भेजना है, बहुत सारी चीज़ें, और जेन्युइनली बताऊं कि बहुत ही कम बच्चों को पता है कि असल में डाटा कैसे भेजना है, जैसे मैंने इस वीडियो में बताया हुआ है। और जब आपके कॉलेज में गूगल फॉर्म लिंक वगैरह भरवा रहे हैं तो वो भी आप लोग अच्छे से भरिए, कोई दिक्कत नहीं है। धन्यवाद दोस्तों, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और जल्द मिलते हैं अगली वीडियो में। अगली वीडियो का टॉपिक होगा, कमेंट में अपने सारे बता देना कि कौन से टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए, मैं उसी पर वीडियो ला दूंगा। और रिजल्ट की बात करें तो तकरीबन मैंने सुना था 22 तक इंटरनल के नंबर चढ़ेंगे, और जैसा मुझे पर्सनली लगता है कि रिज़ल्ट मई के आखिरी वीक में ही आएगा, ऑनलाइन वगैरह के पेपर होने के बाद। तो दोस्तों रिज़ल्ट के बारे ज़्यादा सवाल ना कीजिए। धन्यवाद।